फाइनली मेरा अल्टीमेट ड्रीम पूरा हो गया। आप में से मैक्सिमम लोगों ने शायद ही इस तरह का कोई भी चीज़ सेटअप आज से पहले यूट्यूब इंडिया में देखा होगा, लेकिन बचपन में तो आपने डिस्कवरी चैनल के ऊपर घने घने जंगल तो देखे ही होंगे, बड़े बड़े झरने, झील, तालाब जो कि जंगलों से घिरे हुए रहते हैं। तो उसी चीज़ को माइंड में रखते हुए वैसा ही मैंने कुछ डिजाइन करने का सोचा अपने रूम के अंदर। लेकिन रूम के अंदर मैं जंगल बना दूंगा तो फिर मैं कहाँ रहूंगा, मुझे भी किसी पेड़ के डाल पर सोना पड़ेगा। तो मैंने सोचा क्यों ना इस सेटअप को एक छोटे से fish tank के अंदर बनाया जाए। इस आर्ट को paludarium बोला जाता है, लेकिन मैं इसे थोड़ा paludarium करके बोलता हूँ। paludarium के अंदर छोटा सा एक pond होता है जहाँ पर एक्वेटिक प्लांट्स और एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म रहते हैं। साथ ही एक टेरेस्टेरियल जगह भी होता है, लैंड, सूखा जमीन, जहाँ पर ढेर सारे लंबे चौड़े घने घने पेड़ पौधे होते हैं और, और कुछ पेड़ ज्यादा बड़े होने के कारण टूट के pond में गिर जाते हैं। तो इसी थीम के ऊपर आज का ये वीडियो होने वाला है, तो लाइक जरूर करना है। अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आएगा तो अब से मैं रेगुलर वीडियो भी डाला करूंगा। और इस तरह का चीज मैंने फर्स्ट टाइम डिजाइन किया है, तो आगे और भी इंप्रूवमेंट होता रहेगा। तो बड़ी बड़ी बातें तो कर ली, अब इस आर्ट को, paludarium को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने सेलेक्ट किया है अपना ये वन फीट का टैंक। आपको याद होगा कुछ टाइम पहले मैंने betta fishes को ब्रीड किया था इसी टैंक के अंदर, लेकिन अभी आपको इस टैंक के अंदर एक भी बेबीज betta fish के फ्राइज नहीं दिख रहे होंगे क्योंकि मैंने उनको कहीं और शिफ्ट कर दिया है। और अभी ये टैंक बिल्कुल खाली है और मेरे आइडिया के हिसाब से ये टैंक परफेक्ट बैठ रहा है। तो इस टैंक को अच्छे से क्लीन करके कुछ पत्थरों को परफेक्टली तोड़ के मैंने इस टैंक में सेट कर दिया है। पत्थरों का बात चल रहा है तो मैंने कुछ लावा रॉक्स, ज्वालामुखी पत्थर भी यूज करने वाला हूँ अपने paludarium के अंदर। जो मैंने मोटे वाले पत्थर यूज किए वो मेन डिवीजन का काम करेंगे और ये लावा रॉक्स एक नेचुरल लुक देंगे, जिस तरह की तालाब के किनारे के ऊपर कुछ छोटे छोटे पत्थर रहते हैं, उभरे हुए निकले हुए पत्थर रहते हैं, वैसा कुछ लुक देगा। तो अब इन लावा रॉक्स को चिपकाने के लिए अपने इन मजबूत मोटे मोटे पत्थरों के ऊपर मैंने थोड़ा थोड़ा हॉट ग्लू लगाकर इन लावा रॉक्स को अच्छे से चिपका दिया है और अब ये कुछ ऐसा लुक दे रहा है। इतना कुछ करते करते ये टैंक काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया, तो अब जल्दी से इस टैंक के अंदर झाड़ू लगाते हैं क्योंकि ये फ्लावर हॉर्न मालिक का हुक्म है। सारा कुछ परफेक्टली चल रहा था, लेकिन हमारा जो मेन रॉक है वो इधर उधर भाग रहा था, तो उसे भी मैंने हॉट ग्लू से अच्छे से चिपका दिया। अब ये कहीं नहीं भाग पाएगा। भागने से याद आया, मैं भागते भागते फिर गया अपने टेरेस गार्डन के अंदर। वहां से मैंने अपने कुछ पौधों के ऊपर से उनका जो चमड़ा है यानी वुड बार्क, उसे छील कर निकाला। मजाक कर रहा हूँ, मेरे पास एक डेड प्लांट है जिसका ऊपर का बार्क छूट रहा है, उखड़ रहा है, तो उसी से मैंने ये सब कुछ कलेक्ट किया है। और बैकग्राउंड में जो आप ब्लू वाला बैकग्राउंड दिख रहे हो, पीछे का ग्लास, वहां पर मैं इसे चिपकाने वाला हूँ। मैं इसे कुछ इस तरह से पीछे चिपकाने वाला हूँ जो कि एक बिल्कुल नेचुरल लुक देगा, वो क्या कहते हैं, घने जंगलों जैसा फील देगा। अगर आप किसी घने जंगल के अंदर जाते हैं तो वहाँ पर आपको दूर दूर तक कुछ नहीं दिखेगा, आगे पीछे ऊपर नीचे हर जगह बस आपको पेड़ पौधे ही दिखेंगे। तो उस इल्यूजन को क्रिएट करने के लिए मैं ये वुड बार्क बैकग्राउंड में लगा रहा हूँ, बस ये अच्छी तरह से यहाँ पर चिपक जाए और अच्छी तरह से हमारा काम हो, इसलिए मैंने aquarium को लेटा दिया क्योंकि उस तरह से काम अच्छे से नहीं हो पा रहा था। इस तरह से मैं वुड बार्क को काफ़ी अच्छी तरह से लगा पा रहा हूँ। एक बार मैं कंप्लीट करता हूँ तब आपको दिखाता हूँ।
तो ये इतना मैंने कंप्लीट कर दिया, ऊपर का बस थोड़ा सा बचा है। और अब आप देखिए ये कितना ज़्यादा और कितना खूबसूरत प्यारा सा लग रहा है। जस्ट मैंने अपना ये काम फिनिश किया और आप देखिए कितना प्यारा और कितना खूबसूरत ये अभी से ही लगने लगा है। पीछे बैकग्राउंड में इस तरह से जो लकड़ियाँ सजी रहेंगी तो काफ़ी अच्छा और काफ़ी प्यारा इल्यूजन क्रिएट होगा। साथ ही हमने जो लावा रॉक लगाया है वो भी काफ़ी अच्छा मैच कर रहा है बैकग्राउंड से। और अब एक चीज़ मैच नहीं करेगा वो है ये aquarium फिल्टर। मैंने थोड़ा सा aquarium फिल्टर काट के इस तरह से मैं पत्थरों के बीच में फंसा रहा हूँ, क्योंकि इस ओर हमारा रहने वाला है लैंड एरिया, तो मिट्टी इधर से उधर ना बहे, तो इसीलिए मैंने ये लगाया है। साथ ही मिट्टी भरने से पहले मैं थोड़ा सा पत्थर भी इस ओर बिछा रहा हूँ। यहाँ पर भी मैं वही सेम आइडिया लगा रहा हूँ कि पानी और मिट्टी एक साथ कांटेक्ट ना कर पाए, इसीलिए मैंने थोड़ा सा एक लेयर बिछाया है। उसके बाद मैंने एक प्लास्टिक यूज़ किया है जिससे मिट्टी पानी में बिल्कुल नहीं जाएगा। और अब इस प्लास्टिक के ऊपर मैं भरने वाला हूँ ढेर सारा मिट्टी, क्योंकि जंगलों के अंदर भी होता है ढेर सारा मिट्टी। और ये नॉर्मल सॉइल नहीं है, paludarium के लिए स्पेशल सॉइल मिक्स बनाना पड़ता है, अलग अलग चीज़ों को मिक्स करके, जो कि बिल्कुल अलग ही एक टॉपिक है। लेकिन मिट्टी भरी दिया तो अब थोड़े पौधे भी लगा ही देते हैं। मैं आज शाम को ही गया था नर्सरी, और नर्सरी से मैंने ढेर सारे पौधे खरीद कर लाया हूँ। मेरे यहाँ पर नर्सरी में जो सबसे बेस्ट प्लांट्स थे paludarium के लिए वही मैंने सेलेक्ट किया है। और इनके ऊपर जितना भी एक्स्ट्रा सॉइल चिपका हुआ तो वो भी मैंने अभी ही निकाल भी लिया। बिना देर किए अब लगाते हैं इनको अपने अल्टीमेट सेटअप के अंदर। सबसे पहले तो हमारा ये फॉक्सटेल फर्न इसको बोलते हैं, ये काफ़ी प्यारा लुक देगा बैकग्राउंड में। इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी बैम्बू बांस के पौधे की तरफ फील दे रही हैं, तो इसीलिए मैंने इसको बैकग्राउंड में लगाया। साथ ही मैं इसके बाजू में ही एक फर्न लगा रहा हूँ, क्योंकि इस तरह के जंगलों के अंदर ढेर सारे फर्न होते हैं। इसके साथ मैंने कई सारे और भी दूसरे पौधे लगाए, कुछ लो लाइट प्लांट्स लगाए, कुछ जिनको ज़्यादा धूप चाहिए वो भी पौधे लगाकर ट्राई किया। अगर आपको इन पौधों के बारे में ज़्यादा पता नहीं है तो आप मेरा ये वीडियो नर्सरी के अंदर दिखा सकते हो, जहाँ पर पौधे मिलते हैं वहाँ पर दिखाकर आप इन पौधों को परचेज कर सकते हो, खरीद सकते हो। पौधा रुपया तो हो गया, आप जल्दी से मैं थोड़ा सा और मिट्टी ऊपर से भर देता हूँ, क्योंकि मिट्टी मुझे थोड़ा कम लग रहा है। फिर से मैं मिट्टी बोल रहा हूँ, लेकिन ये स्पेशल टाइप का ग्रोइंग मीडिया है जो कि paludarium के अंदर यूज़ होता है। फिर इतना सारा मेहनत करने के बाद फाइनली हमारा छोटा सा जंगल तैयार हो गया और हमारा मिस्टर फ्लावर हॉर्न भी काफ़ी गौर से इस चीज़ को देख रहा है। पीछे बैकग्राउंड में वुड बार के ऊपर मैंने कुछ और पौधे लगा दिए, ये वाइन से कुछ जो कि दीवार के ऊपर या कहीं और वैसा ही कहीं और चिपक कर बढ़ती रहती हैं। तो इनको ऐड करने के बाद हमारा ये जंगल और भी खूबसूरत और प्यारा लग रहा है। लेकिन अभी भी मैं एक चीज़ भूल रहा हूँ, वो है जंगल के अंदर बारिश। और जब तक बारिश नहीं होगा तो हमारे पौधे बढ़ेंगे कैसे, ना ही हमारे इस छोटे से pond के अंदर पानी भरेगा। तो इसीलिए मैंने स्प्रे बॉटल से पानी स्प्रे करना शुरू कर दिया, क्योंकि ये छोटा जंगल है तो स्प्रे बॉटल से ही पानी की छोटी छोटी बूंदें गिरेंगी तभी अच्छा लगेगा। तो मैंने पूरा मेहनत करके पूरे जंगल को अच्छी तरह से पानी से भिगा दिया, पूरा मैंने पानी स्प्रे किया। बैकग्राउंड में जो हमने लकड़ी लगाया उसके ऊपर भी, नीचे भी, अगल बगल हर जगह पे मैंने पानी स्प्रे किया। लेकिन इतना पानी स्प्रे करने के बाद भी हमारे pond के अंदर पानी नहीं भरा और सारा पानी ग्लास के ऊपर चिपक गया। तो मुझे ही अब ये pond भी बनाना पड़ेगा। तो जल्दी से मैंने रेत भरना शुरू किया तालाब के अंदर, क्योंकि इस तरह के pond के अंदर ढेर सारा रेत होता है, छोटे बड़े पत्थर होते हैं जो कि बारिश के कारण पहाड़ों से जंगलों से बहते हुए तालाब के अंदर आ जाते हैं। वो सब भी करेंगे, लेकिन अभी थोड़ा तालाब के अंदर पानी भरते हैं।
पानी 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 पानी।
तो मूसलाधार बारिश होने के बाद फाइनली हमारे इस तालाब के अंदर पानी भर ही गया, लेकिन बारिश के कारण रेत थोड़ा इधर उधर हो गया है तो इसे भी बराबर करते हैं। आप सोच रहे होंगे paludarium बनाते बनाते मैं यहाँ पर कहाँ से आ गया, तो इस वाले सेटअप के अंदर मैंने रखा है ये ड्रिफ्टवुड। मैंने काफ़ी दिनों से इसे इस pond के अंदर डुबो कर रखा था ताकि ये अच्छे से गीला हो जाए, क्योंकि इस तरह के ड्रिफ्टवुड्स अगर आप नया नया यूज़ करते हो तो ये पानी के अंदर डूबे रहने के बजाय ये ऊपर की ओर आ जाते हैं। और हमारे इस छोटे से जंगल के अंदर तैरते हुए लकड़ी का क्या ज़रूरत है, लेकिन ये तो इमेजिन कर सकते हैं कि कहीं ये पहाड़ों के ऊपर पेड़ से टूट कर पानी के सहारे बहता हुआ इस तालाब के अंदर आ गया है और एक कोने पर यहाँ पर सेट हो गया है। तालाब के अंदर बाढ़ में आई हुई क्या लकड़ियाँ ही बस होती हैं, ढेर सारे पौधे भी होते हैं जिन्हें हम एक्वेटिक प्लांट्स बोलते हैं। तो मैं इस pond के अंदर ढेर सारा डकवीड लगा रहा हूँ। डकवीड एक तरह का फ्लोटिंग प्लांट होता है और इसकी पत्तियों का साइज भी काफ़ी छोटा होता है और इस तरह के paludarium के अंदर और इस तरह के DIY pond के अंदर ये काफ़ी खूबसूरत भी लगता है। साथ ही मैं एक वाटर कैबेज भी इस pond के अंदर लगा रहा हूँ। ऊपर से तो ये नेचुरल तालाब की तरह दिख रहा है, लेकिन पानी के नीचे तो बिल्कुल फ्लैट ज़मीन है। तो इसे भी सही करते हैं छोटे बड़े ढेर सारे पत्थर डाल के, क्योंकि पत्थरों के बिना इस तरह के तालाब के अंदर मज़ा ही नहीं है, क्योंकि एक नेचुरल तालाब है, कोई स्विमिंग पूल थोड़ी है। तो जब इतना सब कुछ कर ही लिया तो थोड़ा और इस सेटअप को डेकोरेट करते हैं।
मालिक अब इतना खर्चा हो गया तो एक चिप्स ले लेते हैं।
जंगलों के अंदर ढेर सारा बारिश होता ही है और बारिश के कारण पत्थरों के ऊपर, पेड़ पौधों के ऊपर, तालाब के अंदर कई सारे और दूसरे जगहों पर काई जम जाता है, एल्गी हो जाता है। फिर उस एल्गी से मॉस ग्रो होने लगता है। तो मैं मॉस ही लगाने वाला हूँ इस सेटअप के अंदर पत्थरों के ऊपर जो हमारा ड्रिफ्टवुड पानी के बीच में तैर रहा है उसके ऊपर। और जब ये मॉस ग्रो होने लगेंगे तो ये पूरे इन पत्थरों के ऊपर पूरा चिपक जाएंगे और पूरे इस सेटअप को कवर कर लेंगे। लेकिन मैंने मॉस को जैसे ही लगाया, हमारा ये paludarium बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। ये मेरा एक ड्रीम प्रोजेक्ट है, इसके बारे में मैं काफ़ी लंबे समय से सोच रहा था क्यों ना इस तरह का कुछ सेटअप बनाया जाए और आपको दिखाया जाए। इसके बारे में मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च किया, काफ़ी जगहों पे देखा ढूंढा, लेकिन इंडिया के अंदर बहुत कम ही लोग, एक आध लोग होंगे जो कि इस तरह का paludarium बनाने का सोच रहे होंगे या फिर डिज़ाइन कर रहे होंगे। लेकिन इंडिया के अंदर इस तरह के सेटअप को बनाने के बारे में बहुत कम ही aquarium हॉबिस्ट सोचते हैं और बनाते भी हैं तो वो नेचुरल कम आर्टिफिशियल मैन मेड ज़्यादा लगता है। तो मैंने सोचा अगर मैंने इस चीज़ के ऊपर इतना रिसर्च किया है और मेरे पास आइडिया है ना, ये ड्रीम paludarium प्रोजेक्ट क्यों ना बनाकर रेडी किया जाए। और सच बता रहा हूँ, मेरे घर वालों को और मेरे फ्रेंड्स को मेरा ये paludarium बहुत ज़्यादा पसंद आ गया। ये मेरा इस paludarium प्रोजेक्ट का फर्स्ट पार्ट है। इस सेटअप को मैं अभी और खूबसूरत बनाने वाला हूँ। साथ ही इस सेटअप के अंदर, इस paludarium के अंदर कौन से मैं एनिमल को रखूँ, कौन से ऐसे जीव को रखूँ, जानवर को रखूं, आप कमेंट करके बताइए। वैसे तो मैं इस सेटअप के अंदर एक से ज़्यादा टाइप के जीव जंतुओं को रख सकता हूं। और आपको ये मेरा सेटअप पसंद आया कि नहीं, अगर आप इस सेटअप को पसंद करते हो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते हो तो मैं आगे और फ्यूचर में इस तरह के और भी paludarium, Vivarium और भी काफ़ी सारी चीज़ों को बनाऊंगा। तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करके मुझे मोटिवेट कर सकते हो। और इस वीडियो पे मैं लाइक भी नहीं रख रहा, आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। मेरा भी इस तरह के प्रोजेक्ट्स के ऊपर फ्यूचर में काम करने का मन है, तो साथ में मिलकर करेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Okay bye.